जल्दी से जल्दी इस वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस रेड कलर के बटन को दबा के सब्सक्राइब कीजिए और इस घंटे को बजा दीजिए फ्री में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
SAFE SHOP डायरेक्ट दिल से प्रेजेंट्स।
सभी को मेरा नमस्कार। आपने देखा होगा जब शादी होती है तो एक नाऊ और एक पंडित की ज़रूरत पड़ती है। एक पंडित जी होते हैं। तो एक बार क्या हुआ, एक चीज़ और देखी होगी आपने, जब शादियाँ होती हैं तो एक साथ लाइन लगा के होती हैं, नहीं तो पूरी तरह से बंद होती हैं। ऐसे ही होता है। तो बहुत बड़ा सालंग था और उसमें पंडित जी लोग बहुत बिज़ी थे, लेकिन शादी कराने के लिए कम से कम एक पंडित जी तो चाहिए ही चाहिए। तो एक एक बार एक व्यक्ति के साथ ऐसी घटना हुई कि शादी थी और उस दिन पंडित जी ढूँढने से नहीं मिले। उनका जो पंडित जी थे उनको कहीं किसी दूसरी शादी में जाना पड़ा। अब तो बड़ा परेशानी। तो एक कोई किसान पंडित थे, किसान पंडित समझते हो, जाति से तो पंडित थे लेकिन वो खेती करते थे। तो उन जो जिन भाई साहब के लड़के की शादी थी उनको ऐसा लगा कि भाई पंडित जी तो हैं ही, करना ही क्या है। वैसे भी पंडित जी जब शादी करवाते हैं वो क्या बोलते हैं वैसे भी समझ में तो आता नहीं है, तो कौन सी बड़ी बात है, इन्हीं को बुला लेते हैं। तो इस तरह से वो किसान पंडित जी शादी में शादी करवाने के लिए, फेरे डलवाने के लिए बुला लिए। बोला भाई शादी करना ज़रूरी है, जैसे तैसे तो लड़के की शादी वाले आए हैं, और अगर पंडित जी के चक्कर में अगर रह गई तो फिर पता नहीं होगी कि नहीं होगी। तो बड़ी जल्दी थी, वो किसान पंडित जी जो थे उनको बुला लिया। उन्होंने किसान पंडित जी को हल चला रहे थे और उन्होंने काफी रिक्वेस्ट की कि भाई मैंने आज तक कोई शादी करवाई नहीं है, मैं किसान हूं और मुझे नहीं आता शादी कैसे करवानी है, क्या करवाना है, और मुझे कोई मंत्र वंत्र भी बोलना नहीं आता। तो जो बेटे, जो लड़का था उसके जो पिताजी थे उन्होंने बोला कि आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको ये तो पता ही है ना क्या क्या कराना है, जो कुछ भी ओम गुणम स्वाहा कर देना, वो सब हो ही जाएगा। और होने के बाद में क्या है, फिर शादी हो गई तो फिर क्या दिक्कत है, हो जानी चाहिए, रस्म पूरी हो जानी चाहिए। तो किसी भी तरह से उनको ले गए और बहुत जल्दी में थे, तो वो खेत से ही उन्होंने अपना ऐसे अंगोछा उठाया, अंगोछा स्वाफी समझते हैं, ऐसे उठाया और ऐसे धूल मिट्टी हटाई और मुंह पहुंचा और पहुंच करके उधर पहुंच गए। पहुंच गए तो शादी करवाना शुरू किया, बाकी सारी चीजें कंप्लीट हुई और बड़ा जल्दी जल्दी कर रहे थे। तो ऐसे लड़के पक्ष के भी कुछ लोग बैठे रहते हैं और इधर लड़की पक्ष के बैठे रहते हैं, रहते नहीं रहते हैं। तो पंडित जी जल्दी जल्दी कर रहे थे। पंडित जी को जल्दी इस बात की थी कि वहां पर अपने हल को, बैलों को खड़ा छोड़ के आए थे खेत में, तो जल्दी जाना था, खेत से ही आ गए थे सीधे। बोलो भाई वो काम भी करना है। तो अब क्या हुआ, फेरे काटने का चक्कर आता है, फेरे घुमाते नहीं घुमाते बाद में, हाँ भावर बहुत बढ़िया, वो फेरे ही कह लो, बात एक ही है।
तो पंडित जी ने क्या किया, उनको तीन चक्कर कटा दिए और तीन चक्कर कटाने के बाद में बोले साहब हो गई शादी, जाओ। तो जो लड़का पक्ष वाले थे वो खड़े हो गए, लड़के के कुछ दोस्त फ्रेंड बैठे रहते हैं ना, तो वो खड़े हो गए, बोला पंडित जी एक बात सुन लो, आप आप किसी में भी कितना भी शॉर्ट कर लो, तब से हमने कुछ नहीं कहा, आप शॉर्ट कर रहे हो, लेकिन कम से कम फेरे तो पूरे कटाओ भी, इसमें शॉर्ट क्यों कर रहे हो, कम से कम सात फेरे पूरे होने चाहिए, नहीं होने चाहिए, ये तो पूरे कटाओ। तो पंडित जी ने क्या बताया जानना चाहते हो आप? पंडित जी बोले, बोला भाई देखो सुनो, अगर इसको रुकना होगा तो तीन में ही रुक जाएगी, नहीं तो पच्चीस कटा ले तो भी भागेगी। तो भाई साहब बात ऐसी है कि अगर आपको डायमंड बनना होगा तो जितना अभी तक बता के गए उसी से बन जाओगे, नहीं तो और पचास आके बताते रहे, कभी नहीं बनोगे। फिर भी अगर यहां पर मुझे बुलाया है तो कुछ तो बोलूंगा ही, कुछ तो बोलूंगा। और कुछ सुनना चाहते हो आप? पहली बात, मेरा नाम विजयपाल और मैं आपके ही क्षेत्र सादाबाद से हूं, कहीं दूर से नहीं हूं, और किसान परिवार में जन्म हुआ। जैसे सबको बताया जाता है पढ़ाई लिखाई ठीक ठाक कर लो, तो मैंने पढ़ाई लिखाई भी कर ली और नौकरी भी हासिल कर ली। शॉर्ट में चल रहे हैं, नौकरी मिल गई। इसके बाद में बीएड करते हुए वो कहानी आपने सुनी थी, सर ने बताई थी। बीएड हम लोग साथ में कर रहे थे तो मुझे बताया, तो शुरू में विश्वास नहीं हुआ, लेकिन मैंने तीन हजार दो सौ चार रुपए का एक चेक देखा था एक वीक का, और उस चेक को देखने के बाद मुझे लगा कि भाई कोई ना कोई बात तो है। अगर वीक में, क्योंकि मैं मैथमेटिक्स के प्राइवेट ट्यूशन करता था और मैथमेटिक्स की क्लास लेता था, गणित पढ़ाता था, गणित पढ़ाता था, तो अभी तक हम लोगों को जो कैलकुलेशन बताई गई है या कमाने का तरीका बताया गया है, तो किसी को भी ऐसे बताया गया है कि महीने की कैलकुलेशन करते ही महीने में कितना मिलेगा, यही कैलकुलेशन करते हैं, यस और नो। तो मैंने भी तीन हजार दो सौ चार में चार का गुणा कर दिया, भाई एक, एक महीने में कितने वीक होते हैं, तो चार गुना किया तो कितने हो गए, बारह से तेरह हजार रुपए। अब तो हम जो तैयारी कर रहे थे, जो पढ़ाई कर रहे थे, वो दस हजार रुपए महीने की नौकरी के लिए तैयारी कर रहे थे। आज से दस साल, ग्यारह साल पहले की बात है। तो दस हजार रुपए महीने की नौकरी के लिए कोई व्यक्ति तड़प रहा हो, दिन रात तैयारी कर रहा हो और उसके लिए दिन रात पढ़ाई कर रहा हो, और एक व्यक्ति बराबर में बारह से तेरह हजार रुपए प्रेजेंट में अगर कमाना शुरू कर दे, तो बात कुछ हजम होगी क्या? लगा कि भाई कुछ है। और उस बार कोई भी बहाना किए बगैर मैंने इस प्रोग्राम को देखा, यूथ हॉस्टल में देखा था मैंने आगरा में, पीछे वाली सीट पे बैठ करके। उस समय दो सौ पचास रुपए का एक फॉर्म भरा जाता था, साइन अप होता था, तुरंत साइन अप कर दिया, मेरी ज्वाइनिंग हो गई। और ज्वाइनिंग के बाद में बहुत ज्यादा जोश रहता है हर व्यक्ति में। आपने भी देखा होगा, जब कोई व्यक्ति जुड़ता है तो उसको ऐसा लगता है बस दो बनाने की बात है, हम तो दो हज़ार बना देंगे, हम तो बीस को जोड़ देंगे, पचास को जोड़ देंगे, सौ को जोड़ देंगे, हमारे संबंध तो बहुत अच्छे हैं, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे फ्रेंड हैं। तो इस तरह की बात आती है दिमाग में नहीं आती है। तो ये सारा कुछ मेरे साथ भी था, मुझे भी लगा और बड़े जोश जोश में घर पे गया। लेकिन जाने के बाद में जब आप लोगों से बातचीत करते हैं तो स्टोरी दोहराना हो जाएगा। होता वही है कि ज्यादातर लोग बात को महत्व देते नहीं है, महत्व नहीं देते हैं। उसका रीजन जानना चाहते हो आप लोग? जानना चाहते हैं क्यों नहीं महत्व देते हैं? ये बिजनेस में आकर के मुझे पता चला। हम लोगों का जो माइंड सेट है वो सेट होता है कि हमको पेरेंट्स बताते हैं कि बेटा पांच हजार रुपए महीने की नौकरी कर सकते हो, दस हजार रुपए महीने कमा सकते हो, बीस हजार रुपए महीने कमा सकते हो, लेकिन आज तक आठ लाख रुपए महीने कमाने के लिए किसी के पिताजी ने नहीं बताया। यस और नो? तो आठ लाख की बात सोच ही नहीं पाता है कोई व्यक्ति, सोच नहीं पाता है उस की बात। आपके फ्रेंड, दोस्त, रिश्तेदार, पड़ोसी, जो जहां पर आप एजुकेशन लेते हैं, वो सारे टीचर्स, सभी के सभी लोग आपको क्या बताते हैं? आप दस हजार रुपए महीने, पंद्रह हजार रुपए महीने, बीस हजार रुपए महीने, चालीस हजार रुपए महीने, पचास हजार रुपए महीने की कोई एक नौकरी हासिल कर सकते हो। आप लाखों में नहीं कमा सकते, करोड़ों में नहीं कमा सकते। इसलिए वो करोड़ों की बात हमारी समझ में आती नहीं है। और ये पहले से माइंड सेट होता है। ठीक उसी तरह जैसे आपने एक हाथी के बच्चे को देखा होगा, हाथी का जब बच्चा होता है, छोटा बच्चा होता है, उसको एक जंजीर डाल के पैर में और बांध दिया जाता है। वो कई बार प्रयास करता है जंजीर को तोड़ने का, क्योंकि छोटा बच्चा होता है, जंजीर मजबूत होती है। वो प्रयास करने के बाद एक बार प्रयास करेगा उसको नहीं तोड़ पाता है, दूसरी बार प्रयास करेगा नहीं तोड़ पाता है, तीसरी बार प्रयास करेगा नहीं तोड़ पाता है। कई बार कई बार प्रयास करता है और वो उसमें सफलता नहीं मिलती है। तो एक दिन वो उसके दिमाग में सेट हो जाती है कि मैं इस जंजीर को नहीं तोड़ सकता, मैं इससे पंगा नहीं ले सकता, मैं यहां से आजाद नहीं हो सकता, मेरी जिंदगी इसके साथ बंधे रहने के लिए है। ठीक वैसे ही हम सभी का माइंड सेट है कि हम दस हजार कमा सकते हैं या बीस हजार कमा सकते हैं, पचास हजार कमा सकते हैं। जहां लाखों की बात आती है वहां पर हम लोग हैंग हो जाता है हमारा माइंड, हम नहीं सोच पाते। ठीक वैसे ही हर एक किसी भी व्यक्ति को आप जाके बताएंगे उसके साथ में यही प्रॉब्लम है, क्योंकि उसको करोड़ों की बात किसी ने की नहीं, करोड़ों की बात किसी ने नहीं की। नहीं तो आप यहां प्रैक्टिकल कर लो, मैं आपसे पूछता हूं, दस हजार में कितने जीरो होते हैं? कितने होते हैं? चार। और एक लाख में? एक लाख में पांच, और करोड़ में? और अगर पूछे आपसे दस अरब में, हो गया आएंगे। अब हिसाब लगाएंगे, हिसाब लगा के हो सकता है आप बता देंगे, लेकिन जो।
Where are you now? Where are you now?